India 2026 के वर्ल्ड कप में क्वालिफाई कर सकता है, जहां पर 32 टीम की जगह 48 टीम खेलने वाली है। अब देखो, अगर सिंपल मैथ्स की बात करें तो 48 टीम का वर्ल्ड कप में होना डेफिनेटली यहाँ पर दो कॉन्टिनेंट को सबसे ज्यादा फायदा देता है, जो कि है अफ्रीका और है एशिया। जहां एशिया में अगर 32 टीम फॉर्मेट की बात करें तो साढ़े चार स्लॉट यहाँ पर रिजर्व है। वहीं अगर हम यहाँ 48 टीम की बात करें तो टोटल एट स्लॉट यहाँ पर रिजर्व किए जाएंगे। अब देखो, India की जब भी हम रैंकिंग की बात करते हैं तो एक वर्ल्ड पर्सपेक्टिव से देखते हैं, जहां पर अभी 106 पे India स्टैंड करता है, जो कि काफी ज्यादा डिसअपॉइंटिंग है। बट the same time हमको ये भी कंसिडर करना पड़ेगा कि अगर एशियन टीम्स की बात करें तो यहाँ पर India एशियन रैंकिंग में भी उन्नीसवें नंबर पे आता है। तो इसका मतलब यहाँ पर अगर ओमान की बात करें, चाइना और जॉर्डन, इन सारी कंट्रीज के ज्यादा चांसेस हैं। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि India Qualify नहीं कर सकता। बस सबसे बड़ा रीजन यहाँ पर यह है कि इस बार India को फुटबॉल को सीरियसली लेना पड़ेगा और यहाँ पर definitely starting from Asia cup और सीधा वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में India को पॉइंट्स ग्रैब करने पड़ेंगे।